Welcome to FilmiBeat और मैं हूं आपके साथ सोनम। Akshay Kumar उन चंद अभिनेताओं में से हैं जिन्होंने अपने हिस्से आए काम की कद्र की है और जो मिला उसे कबूल किया है। लेकिन Akshay Kumar उन चंद लोगों में से भी हैं जिन्होंने अपने हाथ से कुछ बेहतरीन रोल गंवाए हैं। इनमें से एक फिल्म थी भाग मिल्खा भाग। ये फिल्म फरहान अख्तर की जगह पहले Akshay Kumar को ऑफर हुई थी। अपनी इस गलती के बारे में Akshay Kumar ने छह साल बाद एच टी स्टाइल Award पर बात की थी। अक्षय ने बताया कि ये उनके करियर की सबसे बड़ी गलती थी, भाग मिल्खा भाग ना करना। हालांकि ये अक्षय के करियर की एक लौती गलती नहीं है। उन्होंने कई ऐसी फिल्में रिजेक्ट की हैं जो उनके करियर की दिशा पलट सकती थी। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है अब्बास मस्तान की फिल्म बाजीगर का। हालांकि सबसे पहले इस फिल्म के लिए पहली पसंद थे सलमान खान, लेकिन सलमान ने इसके लिए मना कर दिया था। फिर बाद में Akshay Kumar को इस फिल्म के लिए अप्रोच किया गया और अक्षय ने ये सोचकर मना कर दिया कि नेगेटिव रोल उन पर सूट नहीं करेगा। इसके बाद अगला नाम आता है सुपरहिट फिल्म रेस का। जी हाँ, Akshay Kumar ने इस फिल्म को भी रिजेक्ट कर दिया था। इसे भी अब्बास मस्तान ने ही निर्देशित किया था। बात करते हैं भाग मिल्खा भाग की। इस फिल्म के लिए खुद मिल्खा सिंह चाहते थे कि Akshay Kumar उनके किरदार को निभाएं, लेकिन उन्होंने इस फिल्म को रिजेक्ट कर दिया। राकेश ओम प्रकाश मेहरा भी बड़ी शिद्दत से अक्षय को ही इस फिल्म में चाहते थे। सलमान की फिल्म का गाना कैरेक्टर ढीला है। आपको शायद इस बात का पता नहीं है कि सुपरहिट गाना Akshay Kumar की फिल्म खट्टा मीठा के लिए फिल्माने का सोचा गया था, लेकिन अक्षय ने न सिर्फ इस गाने को अपनी फिल्म में शामिल करने से मना कर दिया, बल्कि इस पर परफॉर्म करने से भी मना कर दिया। सिर्फ Bollywood ही नहीं, अक्षय हॉलीवुड की फिल्मों को भी रिजेक्ट कर चुके हैं। अक्षय को द रॉक यानी डेविड जॉनसन के साथ एक हॉलीवुड फिल्म का ऑफर मिला था, लेकिन उन्होंने ठुकरा दिया। हाल ही में Akshay Kumar ने भूषण कुमार की फिल्म मोगुल साइन करने के बाद छोड़ दी। फिल्म गुलशन कुमार पर बनने वाली बायोपिक थी। अक्षय को फिल्म की स्क्रिप्ट और अपनी फीस दोनों से दिक्कत थी। बात करते हैं स्पेशल 26 की। नीरज कुमार की इस फिल्म की स्क्रिप्ट Akshay Kumar ने पहली बार बिना पढ़े ही रिजेक्ट कर दी थी। हालांकि बस किस्मत से फिल्म दोबारा उनके पास पहुंच गई और उनका पूरा करियर ही पलट गया। साथ ही नीरज पांडे की क्रैक पर Akshay Kumar बेबी के बाद से ही काम करना शुरू करने वाले थे। फिल्म का ऐलान भी हो चुका था, लेकिन अब खबर है कि अक्षय ने फिल्म छोड़ दी है। वहीं प्रियदर्शन भी काफी समय से Akshay Kumar को अपनी अगले प्रोजेक्ट में लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बार-बार Akshay Kumar उनके प्रोजेक्ट्स को दरकिनार कर रहे हैं। बात करते हैं जॉली एलएलबी 3 की। खबर है कि मीटू मूवमेंट के बाद डायरेक्टर सुभाष कपूर पर लगे यौन उत्पीड़न के आरोप के चलते ये फिल्म भी खटाई में जा चुकी है। हालांकि इसकी अभी तक कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की गई है। भाग मिल्खा भाग के बारे में बात करते हुए Akshay Kumar ने ये भी कहा है कि मैंने भाग मिल्खा भाग की जगह once upon a time in Mumbai दोबारा साइन की थी। ये करना मेरे करियर की बड़ी गलती थी और मुझे लगता है कि मुझे भाग मिल्खा भाग रिजेक्ट नहीं करनी चाहिए थी। आजकल Akshay Kumar सारागढ़ी के युद्ध पर बनी फिल्म kesari के साथ फैंस का दिल जीत रहे हैं। फिल्म दर्शकों को बेहद ही पसंद आ रही है और बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई भी कर रही है। फिलहाल हमारी इस वीडियो में इतना ही। कैसी लगी आपको हमारी वीडियो हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।